हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। तो आपको आज हम बताने वाले हैं आज के इस वीडियोज़ में LCM के बारे में। तो आप लोगों ने एग्ज़ाम दे दिया है, आप लोगों का फाइनल एग्ज़ाम हो गया है, चाहे वो क्लास 5 हो, चाहे वो क्लास 6 हो, क्लास 7 हो या फिर और भी कोई क्लास हो, ठीक है, 4 भी होता है। तो आप लोगों का फाइनल एग्ज़ाम हो गया। अब आप लोग अगले नई कक्षाओं में आप लोग जाने वाले हैं, तो इसके लिए आप लोगों को ज़रूरी होता है कुछ कुछ बेसिक क्लासेस आप लोगों का ले लिया जाए, ताकि आप लोगों को नए क्लास में किसी भी प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो आज के इस वीडियोज़ में हम लोग सीखने वाले हैं LCM निकालना। तो आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे LCM निकालना। तो बने रहिए वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक। यदि आप हमारे वीडियो पर पहली बार आए तो जल्दी से नीचे देखिए लाइक का बटन आप लोगों को दिख रहा होगा, जल्दी से पहले उसको लाइक कर दीजिए, जो थंब है ऊपर की ओर उसको क्लिक कीजिए और लाइक कीजिए वीडियोस को। और चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किए तो नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब का ही बटन दिख रहा होगा, उसको ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने से होता यह है कि जब भी मैं वीडियोस बनाऊंगा ना आप लोगों के लिए, तो उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर चला जाएगा। तो चलिए देखते हैं हम लोग LCM। तो LCM आज हम लोग सीखेंगे, देखते हैं किस प्रकार से होता है LCM, ठीक है। अब देखिए, मान लीजिए आप लोगों को 2 है और 4 है। अगर हमने कह दिया कि 2 और 4 का LCM निकालिए, तो आप लोगों को क्या करना है, इस तरह से लकीर खींचना है और इस तरह से इस तरह से कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको करना क्या है, 2 का पहाड़ा से आप लोग काटने का शुरू करेंगे। यानी 2 का पहाड़ा आप लोग पहले स्टार्टिंग में देखेंगे कि 2 का पहाड़ा से, अभी लिखना नहीं है यहाँ पे 2, अभी आप लोगों को देखना है कि 2 का पहाड़ा में 2 आता है या 4 आता है। दोनों में से कोई भी एक अगर आ गया 2 का पहाड़ा में, तो हम यहाँ पे 2 का पहाड़ा पढ़ देंगे, ठीक है। तो हमने 2 का पहाड़ा पढ़ना स्टार्ट किया और देखा कि 2 का पहाड़ा में 2 आता है कितने बार में, एक बार में, तो 1 लिख दीजिए। 2 का पहाड़ा में 4 आएगा 2 बार में, तो आप यहाँ पे 2 लिख देंगे, ठीक है। इस तरह से कर दीजिएगा। फिर उसके बाद हम चेक करेंगे क्या 2 के पहाड़ा में और ये 2 आएगा, तो जी हाँ बिल्कुल आएगा। तो फिर 2 का पहाड़ा पढ़ेंगे, 1 नहीं आएगा, जो नहीं आएगा उसको उतार दीजिएगा और जो आएगा फिर इसको भी उतार दीजिएगा। यानी आपको सीधा सा बात है, आप नीचे में सिर्फ एक एक कर देना है आपको, ठीक है। जब नीचे में एक एक हो गया तो साइड वाला जो बचा है आपका 2 और 2, इसको आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए, 2 गुना 2, तो 2 दूना 2 कितना होता है, 4। तो यही आपका क्या हो गया, LCM हो गया। यानी 2 और 4 का LCM कितना हो गया, 4 हो गया। समझ में आ गया। अब चलते हैं दूसरा ले लेते हैं, ठीक है ना। चलिए देखिए, अब हम निकालते हैं 8 और 16 का। तो 8 और 16 का LCM देखिए किस तरह से निकलेगा। इस तरह से आप लोगों को कर देना है। हमने कहा था कि आप 2 से भी स्टार्ट कर सकते हैं, 3 से भी स्टार्ट कर सकते हैं, 4 से भी स्टार्ट करते हैं, लेकिन कोशिश कीजिए ऐसा नंबर्स लेने का कि जो ज़्यादातर काटे, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते चलिए 2 से ही स्टार्ट करते हैं। तो 2 से स्टार्ट करेंगे तो 8 कितने बार में जाएगा, 4 बार में, और 16 कितने बार में जाएगा, 8 बार में। तो फिर उसके बाद हम लोग फिर से 2 लेंगे, फिर 2 का पहाड़ा पढ़ेंगे और 4 आएगा 2 बार में, 8 आएगा 4 बार में। फिर से एक बार 2 लेंगे, ठीक है, फिर 2 आएगा एक बार में और ये 4 आएगा 2 बार में। तो फिर से एक बार हमने 2 ले लिया, ये 1 का 1 उतर जाएगा और ये 2 आएगा एक बार में। नीचे में आप देख रहे होंगे कि नीचे में सब क्या हो गया है, एक एक आपका कंप्लीट हो गया है। नीचे में क्या हो गया है, सब एक एक हो गया है। तो बाहर वाले संख्या देखिए, यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 2 है, टोटल 4 2 है। इन चारों 2 को आपस में आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देना है, यानी कि गुना कर देना है। अब इसके बाद इस तरह का गुना जो होता है वो कैसे होता है, देखिए इसको गुना हम लोग किस प्रकार से करते हैं, इसको ध्यान से देखिएगा। इस 2 को इसके साथ गुना कीजिए, 2 दूना कितना हो गया, 4। तो यानी यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू कितना हो गया बच्चों, 4। अब ये 4 इसके साथ गुना होगा, 4 दूना 8। अब यहाँ तक का वैल्यू कितना हो गया, 8। अब 8 इसके साथ गुना होगा 2 के साथ, तो 8 दूना कितना हो गया, 16। यानी इसका LCM कितना हो जाएगा बच्चों, 16 हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। एक और एग्जाम्पल लेंगे, इससे थोड़ा बड़ा वाला 3 डिजिट वाला एग्जाम्पल लेंगे, उसको ध्यान से देखिएगा। ठीक है, चलिए 3 डिजिट वाला एग्जाम्पल लेते हैं। इसको थोड़ा सा जो है हम ऊपर ले जाते हैं ताकि स्पेस ज़्यादा मिले हम लोग को। ठीक है, चलिए 3 अंक वाला लेंगे, ध्यान से देखिएगा। अब क्या करेंगे, हम यहाँ पे लेंगे 2 6 12, हमने 3 अंक वाला ले लिया। ठीक है, अब इसका हम लोग क्या निकाल रहे हैं, LCM। अब हम लोग 2 से कटाना शुरू करेंगे। आप सबसे पहले 2 से काटिए, 2 से जैसे काटेंगे 2 से एक बार में जाएगा, ये कटेगा 6 3 बार में और ये 12 जाएगा 6 बार में। फिर उसके बाद आप फिर 2 से कटाइए, 2 से कटाइएगा, 1 नहीं कटेगा तो 1 उतार दीजिए। 2 का पहाड़ा में 3 नहीं जाएगा तो 3 उतर जाएगा। ठीक है, 2 का पहाड़ा में 6 जाएगा 3 बार में। अब आप देखते होंगे, ध्यान से देखिएगा, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है कि 2 का पहाड़ा अगर हम पढ़ेंगे तो 3 नहीं आएगा, इसलिए 2 का पहाड़ा को आप छोड़ देना है। तो अब हम लोग 3 का पहाड़ा पढ़ेंगे, 1 नहीं आएगा, 3 का पहाड़ा में 1 आएगा, 3 आएगा एक बार में, फिर 3 का पहाड़ा में 3 आएगा एक बार में। नीचे में देखिए सब 1 1 1 1 हो गया। जब ये सब 1 1 1 1 हो जाता है तो फिर हम लोग क्या करते हैं कि बाहर वाले को गुना करते हैं। अब बाहर में क्या है हमारा, 2 है, एक और 2 है, एक 3 है। ठीक है, देख लिए। अब इसको आपस में आप गुना कीजिए, 2 दूना 4, 4 तिया 12। तो इस प्रकार से हमारा क्या हो गया, 12 हो गया इसका LCM। कितना आ गया बच्चों, इसका LCM 12 आ गया। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा कि LCM किस प्रकार से निकालते हैं। तो जल्दी सा वीडियोस को लाइक कर दीजिए, वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। इसी प्रकार से बेसिक नॉलेज वाली वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लेकर आता रहूँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.